हेलो दोस्तों मैं हूँ निशा स्वागत है आपका क्यू ट्रिक्स टू पॉइंट उपर यहां आम करते हैं उत्राखन सामाने गयान के महतुपूर्ण प्रक्षणों की प्रैक्टिस यह प्रैशन पूछे जाते हैं UKPSC, UKSSC और DLSC जैसे सभी महतुपूर्ण प्रतियोगी परिक्षाओं में यह क्लास टेली सुबह 6 बजे ली जाती है तो चलिए बिना वक्त को जाया किये शुरू करते हैं आज की क्लास को आपका पहला प्रैशन है उत्राखंड का सरवाधिक छेत्रफल वाला जिला कौन सा है सरवाधिक छेत्रफल वाला जिला आपके आप्शन्स हैं सही उत्तर देने के लिए कमेंट कीजिएगा और आपको समय मिलता है 10 सेकिंड का तो जो की शुरू होता है अब इसका सही उत्तर है आप्शन्स दी चमोली सबसे ज्यादा छेत्रफल वाला जिला अगला प्रशन है निम्न में से कौन सा भूकम सरवाधिक तीव्रता का था आपके आप्शन्स हैं आपका समय शुरू होता है अब 10 सेकिंड दिये जाते हैं आपको ताकि आप सही उत्तर को कर सके कमेंट तो कीजिएगा सही उत्तर कमेंट तो सही उत्तर है उप्शन नमबर C चमोली 1999 जो सबसे ज्यादा तीव्रता का भूकम था अगला प्रशन है उत्राखन के किस भाग में पाताल तोड या स्त्रोध को पाय जाते हैं आप्शन्स हैं A. भाबर में B. तराई में C. शिवालिक पहाड़ियों में B. उप्रोक्त में से कोई नहीं आपका समय शरू होता है सही उत्तर है उप्शन B. तराई में अगला प्रशन है निम्न में से कौन सा उत्राखंड का सबसे उचा परवचिकर है उप्शन्स है A. बदरिनात B. कामेत C. केदारनात या D. नंदा देवी अपका समय शरू होता है अब सही उत्तर है उप्शन D. नंदा देवी सबसे उचा परवचिकर्जों के उत्राखंड में है अगला प्रशन है किंगरी बिंगर नीती, शैल, शाल और धर्म क्या है उप्शन्स है A. परवत B. जील C. दर्रे या D. इनमें से कोई नहीं आपका समय शरू होता है सही उत्तर है उप्शन C. दर्रे जो ये नाम मैंने बोले हैं किंगरी बिंगर, नीती, शैल, शाल ये सभी दर्रे हैं अगला प्रेशन है राज्य में नहान परवत श्रंक लाएं कहां स्थित है आपके उप्शन्स है A. हलदवानी के पास B. ट. द. के पास C. लैंस टॉन के पास या D. इनमें से कोई नहीं आपका समय शरू हो चुका है अगला प्रेशन है राज्य में नहान परवत श्रंक लाएं कहां स्थित है अच्छा ये प्रेशन दुबारा से रिपीट हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रेशन है आपका समय शरू होता है सही उत्तर है option c सिनला अगला प्रश्न है निम्न में से राज्य की सबसे उंची हिमाच्छादित परवत चोटी कौन सी है चोटी लिखा है यहाँ चोटी परवत चोटी कौन सी है सबसे उंची हिमाच्छादित परवत चोटी A. नंदा देवी, B. कामेट, C. चगोरी, D. त्रिशूल आपका समश रो चुका है सही उत्तर है option A. नंदा देवी जो सबसे उंची हिमाच्छादित परवत चोटी है अगला प्रशन है राज्य में दून कहा जाता है इसे कहा जाता है A. नदी घाटियों को, B. संरचनात्मक घाटियों को option C. अलपाइन घास मैदान को, D. संकरी घाटियों को आपका समय शुरू हो चुका है जल्दी सी कीचिए सही उत्तर को कमेंट जोड़ी है हमारी दूट्रिक्स टू पॉइंट के प्रेक्टिस क्लास में इसका सही उत्तर है option B. संरचनात्मक घाटियों को दूल कहा जाता है अगला प्रशन है निम्न में से कौन सा दर्रा बागी शुर और पिथोड़ा गर को जोड़ता है चलिए आपके options देखते है A. श्रंकंट को B. प्रेल पास C. सिनला या D. बारा होती आपका समय शुरू होता है बागी शुर और पिथोड़ा गर को जोड़ने वाले धर्रे का नाम सही उत्तर है option B. प्रेल पास ठीक है फ्रेंट्स तो आज के लिए बस इतना ही है जल्दी हम मिलेंगे और भी बहुत सारे questions के साथ उनके practice करने के लिए लेकिन उसके लिए आपको करना ये है कि आपको जल्द से जल्द हमारे साथ इस class के live class में जोड़ना है जितने ज़्यादा students होंगे पढ़ने के लिए प्रेक्टिस करने के लिए उतनी ही जल्दी हम इस class को live class के route में शुरू करेंगे और live class में शुरू होगी class तो और भी ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ने में तो ठीक है तब तक के लिए आप practice करते रहिए और जुड़े रहिए क्यों fix 2.0 को की साथ बाई बाई and take care